हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने डिवाइस में रैम को इंक्रीज कैसे कर सकते हो। वैसे रैम इंक्रीज से रिलेटेड मैंने पहले भी वीडियो बना रखी है, लेकिन उस वीडियो में मैंने जो मेथड बताया था उससे आप अपने डिवाइस में सिर्फ दो जी बी या फिर चार जी बी रैम को इंक्रीज कर सकते हो। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको जो मेथड बताने वाला हूँ उससे आप अपने डिवाइस में दस जी बी रैम तक इंक्रीज कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं आपको मेरे डिवाइस में डिस्क इन्फो वाली एप्लीकेशन ओपन करके दिखाऊँ, ये देखिए, तो मुझे चार जी बी रैम तो डिफ़ॉल्ट देखने के लिए मिलती है, लेकिन उसी के साथ दस जी बी रैम एक्स्ट्रा देखने के लिए मिलती है जो कि मैंने ऐड की है। तो गाइस चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपने डिवाइस में रैम को इंक्रीज कैसे कर सकते हो। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं YouTube channel mobile tech updates. और अगर आप वीडियो में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को। गाइस रैम इंक्रीज करने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूं जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी है। जैसे कि आज की इस वीडियो में मैं अपनी स्टोरेज को रैम में क्रिएट करने वाला हूं, यानी कि अगर मैं अपने डिवाइस में दस जी बी रैम को इंक्रीज करूंगा तो मेरे डिवाइस में दस जी बी स्टोरेज है वो ब्लॉक हो जाएगी। इसलिए गाइस रैम इंक्रीज करने से पहले आप अपने डिवाइस में पंद्रह से बीस जी बी स्टोरेज को फ्री कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही आप दस जी बी रैम इंक्रीज करोगे तो आपके डिवाइस में दस जी बी स्टोरेज फुल हो जाएगी। और दस जी बी स्टोरेज फुल होने के बाद अगर आपके डिवाइस में पाँच या दस जी बी स्टोरेज फ्री नहीं होगी तो आपका डिवाइस लैग करेगा। इसलिए गाइस आप अपने डिवाइस में रैम इंक्रीज करने से पहले पंद्रह या बीस जी बी स्टोरेज फ्री कर ले। जैसे कि मैं आपको मेरा फाइल मैनेजर ओपन करके दिखाता हूं, तो जैसे ही मैं स्टोरेज में देखूँगा तो ये देखिए मुझे दस जी बी स्टोरेज फ्री देखने के लिए मिलती है और दस जी बी स्टोरेज को मैंने रैम पहले से बना रखा है, यानी कि इस टाइम मेरे डिवाइस में चौबीस जी बी स्टोरेज फ्री है, लेकिन उसमें से दस जी बी स्टोरेज मैंने रैम के रूप में यूज़ ले रखा है, इसलिए मुझे यहाँ पे चौदह जी बी स्टोरेज फ्री बता रहा है। इसलिए गाइस अगर आप अपने डिवाइस में दस जी बी रैम को ऐड करते हो तो आप इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा कि आपकी जो इंटरनल स्टोरेज है वो बीस जी बी के आसपास खाली होनी चाहिए। यानी कि आप ऐसा समझ सकते हो कि आप अपने डिवाइस में जितनी भी रैम को आज क्रिएट करोगे उससे डबल स्पेस आपके डिवाइस में खाली होना चाहिए। गाइस अगर आपने अपने डिवाइस में स्टोरेज को फ्री कर लिया है तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको रैम कैसे क्रिएट करनी है। गाइस अपने डिवाइस में रैम क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपका जो डिवाइस है वो रूटेड होना चाहिए, यानी कि उसके अंदर मैजिस्क मैनेजर इंस्टॉल होना चाहिए। उसके बाद गाइस आपको सिंपली यहाँ मॉड्यूल के सेक्शन में जाना है और हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके एक magisk Module डाउनलोड करना है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। गाइस ये वाला वो मॉड्यूल है V four into Z X RAM वाला। गाइस आपको सिंपली इसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर लेना है और इसे सेलेक्ट करके इंस्टॉल कर लेना है। गाइस ये इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लगाएगा, आपको वेट करना है और इसके अंदर आपको कुछ ऑप्शन सेलेक्ट करने होंगे, तो मैं आपको वो बता देता हूँ। ये जैसे थोड़ा टाइम लगा ले फिर मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है।
जैसे कि गाइस आप सभी स्क्रीन पे देख सकते हो, ये हमें वॉल्यूम की प्रेस करने के लिए कह रहा है, तो मैं एक वॉल्यूम की प्रेस कर देता हूँ। इसके बाद ये बोलता है कि वॉल्यूम अप से तो नेक्स्ट होगा और वॉल्यूम डाउन से सिलेक्ट होगा। तो इसके अंदर हमें कुछ ऑप्शंस देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि आपको चार G B Z RAM use करनी है, छः जी बी यूज़ करनी है, आठ जी बी यूज़ करनी है, फिर दस जी बी। अगर मुझे छः जी बी करनी है तो मैं तीन नंबर सेलेक्ट करूँगा, यानी कि सबसे पहले वॉल्यूम अप करूँगा जिसे दो नंबर सेलेक्ट होगा, फिर वॉल्यूम अप करूँगा जिसे तीन नंबर सेलेक्ट होगा। जैसे आपको जितनी भी यहाँ से स्टोरेज क्लिक करनी हो उतना नंबर आप वॉल्यूम अप से यहाँ पे ले आए। जैसे कि मुझे छः जी बी यूज़ करनी है तो मैं तीन नंबर यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद मैं वॉल्यूम डाउन प्रेस करूँगा, जिसके बाद मेरे डिवाइस में ये देखिए छः G B Z RAM create हो जाएगी। इसके बाद मैं अपना डिवाइस रिबूट कर दूंगा। तो गाइस आपका डिवाइस रिबूट होने में वन टू टू मिनट्स ले लेगा। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपके डिवाइस में ZRam ऐड हुई है या फिर नहीं। जैसा कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं हमारा डिवाइस रिबूट हो चुका है। अब मैं आपको फिर से मेरे डिवाइस में जो डिस्क इन्फो एप्लीकेशन इसे ओपन करके दिखाता हूँ। तो आप जैसे कि अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो मेरे डिवाइस में जो दस जी बी रैम थी वो अब छः जी बी में क्रिएट हो चुकी है। अब गाइस मैं आपको अगर समझ नहीं आया तो फिर से बता देता हूँ आपको क्या करना है। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके magisk Module को डाउनलोड कर लेना है, फिर मैजिस्क को ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक मॉड्यूल का सेक्शन देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पर जाना है, इंस्टॉल फॉर्म स्टोरेज में जाना है। यहाँ पर जाने के बाद जो मैंने आपको magisk Module दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको उसे सिंपली फ्लैश कर लेना है। जैसे कि मैं आपके सामने उसे फ्लैश कर देता हूँ। जैसे ही ये फ्लैश हो जाए तो आपको ये थोड़ा वेट करने के लिए बोलेगा, तो आपको सिंपली वेट करना है। ये एक से दो मिनट ले सकता है, थोड़ी प्रोसेस करेगा। जैसे ही गाइस ये अपनी प्रोसेस कर लेगा तो आपको वॉल्यूम की प्रेस करने के लिए बोलेगा, तो आप सिंपली एक वॉल्यूम की प्रेस कर दें। इसके बाद गाइस आपको कुछ ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद आपको ये नंबर्स देखने के लिए मिलेंगे जिसमें लिखा होगा कि आपको चार जी बी रैम ऐड करनी है, छः जी बी रैम ऐड करनी है, आठ जी बी ऐड करनी है या फिर दस जी बी। आप जितनी रैम भी सिलेक्ट करना चाहो उसके आगे एक नंबर लिखा है, तो आपको वॉल्यूम अप प्रेस करके नंबर को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि अगर मुझे दस जी बी रैम को ऐड करना है तो मैं यहाँ से पाँच नंबर ऐड कर लूँगा। ये देखिए पाँच बार मैं वॉल्यूम की को प्रेस करूँगा। इसके बाद ये देखिए हमारे यहाँ पर पाँच नंबर आ चुका है। अब मैं वॉल्यूम डाउन को सिंपली प्रेस करूँगा। वॉल्यूम डाउन करते ही मेरे डिवाइस में जो जेड दस जी बी रैम है वो फ्लैश हो जाएगी। इसके बाद गाइस मैं अपने डिवाइस को सिंपली रिबूट कर दूंगा। रिबूट करने के बाद गाइस मैं पाऊंगा कि मैंने अपने डिवाइस में दस जी बी रैम को ऐड कर लिया है, जिसे मैं अपने डिवाइस में गेमिंग के लिए यूज़ कर सकता हूँ। अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि आप इस रैम को डिलीट कैसे कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है काफ़ी बार हमें क्या होता है रैम नहीं स्टोरेज चाहिए होती है और हमारी दस जी बी स्टोरेज तो इस रैम ने ले ली। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इस रैम को कैसे डिलीट करना है।
गाइस अपने डिवाइस से रैम को डिलीट करने के लिए आपको सबसे पहले फिर से मैजिस्क को ओपन करना है और यहाँ मॉड्यूल के सेक्शन में आना है। मॉड्यूल के सेक्शन में आने के बाद गाइस अगर आप यहाँ से मॉड्यूल को सिंपली डिलीट कर दोगे तो हो सकता है कि आपके डिवाइस में जो ZRam है वो डिलीट ना हो, क्योंकि मैंने कुछ डिवाइस में इसे ट्राई करके देखा था। मैंने जैसे ही मॉड्यूल को अनइंस्टॉल किया तो मेरे डिवाइस में ZRam रही पर मॉड्यूल अनइंस्टॉल हो गया। इसलिए आप सिंपली इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज के ऑप्शन में जाए, यहाँ पर जाके आपने जो magisk Module मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है जिसे ZRam बनाने के लिए आपने फ्लैश किया था उसे फिर से फ्लैश करें। हाँ गाइस, आप उसे डिलीट ना करें, उस magisk Module को आप फिर से फ्लैश करें। अब जैसे ही उस magisk Module को फ्लैश करोगे तो आपको इसके अंदर ही एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा डिलीट का, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, हमें यहाँ ऊपर ही ऊपर फर्स्ट नंबर पे को ऑप्शन देखने के लिए मिलता है डिसेबल ZRam, यानी कि अगर हम वन सेलेक्ट करेंगे तो हमारे डिवाइस में जो ZRam हमने क्रिएट किया है यानी कि जो रैम को इंक्रीज किया है वो डिलीट हो जाएगी। तो सिंपली यहाँ पर वन तो सिलेक्टेड है, हमें सिंपली पावर डाउन को प्रेस करना है, जिसके बाद हमारे डिवाइस में जो ZRam है वो डिसेबल हो जाएगी और हमें हमारे डिवाइस को रिबूट कर देना है। अब गाइस रिबूट होने के बाद मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि हमारे डिवाइस में जो ZRam है यानी कि हमने जो रैम क्रिएट की है वो डिलीट हुई है या फिर नहीं। गाइस जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो हमारा डिवाइस रिबूट हो चुका है। अब गाइस अगर मैं आपको मेरा डिस्क इन्फो वाला एप्लीकेशन ओपन करके दिखाऊं तो जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो जो मुझे अपनी कस्टम रोम के साथ में दो जी बी रैम देखने के लिए मिलती वही सिंपली मुझे शो कर रहा है। लेकिन हमारे magisk Module से मैंने जो दस जी बी और छः जी बी रैम को इम्प्रूव किया था वो यहाँ पर शो नहीं हो रही, यानी कि हमारे डिवाइस में जो magisk Module है वो सक्सेसफुली रिमूव हो चुका है। अब गाइस अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आपने अपने डिवाइस में दस जी बी रैम को इंक्रीज कर लिया हो और आप अपने डिवाइस में अच्छी गेमिंग कर पा रहे हो तो आप मुझे नीचे कमेंट करके भी बताएं कि हमारा मेथड वर्किंग है या फिर नहीं, ताकि हमें थोड़ी मोटिवेशन मिले। बाकी गाइस अगर आपको वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए मिलते हैं हमारी किसी नेक्स्ट वीडियो में।